सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। पिछली वीडियो में आपके लिए कला क्या है यह लेकर के आई थी, कला के बारे में बताया था, तो उसी में से निकल के आए थे हमारे तत्व। तो आज हम भारतीय चित्रकला के मूल तत्वों की जानकारी लेंगे, जो इस प्रकार है। भारतीय चित्रकला के मूल तत्व। एक कलाकार के लिए चित्रकला के मूल तत्वों का ज्ञान होना परम आवश्यक है, क्योंकि कला के मूल तत्वों के अभाव में कलाकृतियाँ पूर्ण एवं कलात्मक ही नहीं, बल्कि कलाकार अपनी प्रतिभा को संपूर्ण रूप से अभिव्यक्ति भी कर भी नहीं कर सकता है। समझे? इसका कहने का मतलब ये है कि अगर कलाकार चित्रकला में उसके मूल तत्वों का ज्ञान नहीं रखता है, उसके अभाव में कलाकृति पूर्ण नहीं होगी, वो कलात्मक नहीं होगी और कलाकार अपनी जो प्रतिभा है उसे संपूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से उसे व्यक्त भी नहीं कर सकता है। इस प्रकार से मुख्य रूप से कला के छह तत्व होते हैं। मुख्य रूप से कला के छह तत्व होते हैं। नंबर एक रेखा, जिसे हम कहते हैं लाइन। नंबर दो रूप, फॉर्म। नंबर तीन वर्ण, रंग। वर्ण ही रंग होते हैं जिन्हें हम इंग्लिश में कहते हैं कलर। तान, टोन, तो, पोत, टेक्सचर, अंतराल, स्पेस। ठीक है, मुख्य रूप से कला के छह मूल तत्व होते हैं: रेखा, रूप, वर्ण, तान, पोत, अंतराल। Line, form, colour, tone, texture, space. तो इससे आगे हम सबसे पहले हम रेखा को पढ़ेंगे, लाइन को पढ़ेंगे। लाइन के बारे में क्या कहा गया है? A line thus can be said a symbolic mark denoting movement and force in a form matter by our eye. ये परिभाषा इस प्रकार से कही गई है, जो, जो लाइन है वो इस प्रकार से है, इस प्रकार से कहा जा सकता है कि सिंबॉलिक, जो सिंबॉलिक होते हैं उन, उन्हें मार्क किया जाता है, ठीक है, एक मोमेंट के लिए, और फोर्स इन फॉर्म, एक फिर उसके बाद उन्हें एक रूप दे दिया जाता है, मैटर बाय our eyes. वो रूप हम अपनी आँखों के ऊपर डिपेंड करते हैं, तो हम अपनी आँखों के ऊपर डिपेंड करते हैं क्या रूप देखना चाहते हैं। अपनी मर्जी से हम कोई भी रूप बना सकते हैं अगर सिंबॉलिक हमें दिए हुए हैं, ठीक है। नहीं में इसकी परिभाषा इस प्रकार है।
दो बिंदुओं दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहते हैं। मेन यही आती है कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहते हैं। रेखा किसे कहते हैं? रेखा दो बिंदुओं के बीच की दूरी है, ठीक है। रेखा बहुत सूक्ष्म होती है और गति की दिशा निर्देश करती है। लेकिन कला पक्ष के अंतर्गत रेखा का प्रतीकात्मक महत्व है, प्रतीकात्मक महत्व है और वह रूप भी अभिव्यक्ति व प्रवाह अंकित करती है। देखो भी, रेखा है और रेखा के बिना कोई चित्र बन ही नहीं सकता, समझ गए। कोई ना कोई उसका रूप जरूर बनेगा और वो बनेगा रेखा के द्वारा ही। आगे बढ़ते हैं। अतः कलात्मक रेखा किसी भी आकार की गति एवं शक्ति का प्रतीकात्मक रेखांकन है। कलात्मक रेखा, ठीक है, किसी भी आकार की गति व शक्ति का प्रतीकात्मक रेखांकन है जिसका रसास्वादन नेत्र जनित गतिज दिशा से होता है, नेत्रों के द्वारा ही होता है, जिसका रसास्वादन नेत्रों के द्वारा ही होता है। इसके बाद आते हैं रेखा के प्रकार। रेखा के प्रकार कितने प्रकार की बताई गई है? रेखा सात प्रकार की बताई गई है। सबसे पहली रेखा हमारी आती है सीधी लंबवत रेखा, वर्टिकल्स। सीधी लंबवत रेखा, वर्टिकल्स, ठीक है। इसके प्रभाव क्या होते हैं, रेखा के क्या प्रभाव पड़ते हैं, तो वो हमें बताए गए हैं। गौरव, डिग्निटी, शक्ति, स्ट्रेंथ, स्थायित्व, स्टेबिलिटी, शाश्वतता, परमानेंस, शांति चित्तता, सोलेमिनिटी एवं आकांक्षा, एस्पिरेशन। ये सभी जो हैं आपके जैसे शक्ति है, गौरव, स्थायित्व, शाश्वतता, शांति चित्तता, ये सब क्या हैं? ये प्रभाव हैं जो सीधी लंबवत रेखा है, ठीक है। ये हमारी सीधी लंबवत रेखा है, ये इसके प्रभाव हैं, ठीक है, ये सब प्रभाव हैं। ओके, नेक्स्ट आती है हमारी सीधी पड़ी रेखा। सीधी पड़ी हुई रेखा जिसे कहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। यह रेखा लंबवत रेखा को आधार प्रदान करती है। जो ये हमारी रेखा है ऊपर सीधी लंबवत रेखा है, इसे आधार प्रदान करती है, ठीक है।
और इस प्रकार मानसिक विश्रांति की द्योतक है। मानसिक विश्रांति जो अशांति मन में उत्पन्न रहती है उसको शांत करने के लिए, ठीक है, उसकी द्योतक है। विश्राम, रिपोज, रिपोज, निश्चलता, काम, स्थिरता, क्वाइटनेस, शांति, पीस, मौन, ट्रैंक्विलिटी, ट्रैंक्विलिटी तथा संतुलन, बैलेंस। ठीक है, ये हमारी सीधी पड़ी हुई रेखा है। इसमें मैंने एक चित्र बनाया है जिसमें क्या हो रहा है, विश्राम किया जा रहा है। ठीक है, तो रिपोज हुआ, निश्चलता हुआ, स्थिरता हुआ, शांति, मौन और संतुलन, जो आपका बैलेंस है वो सब किस पर आधारित है, सीधी पड़ी हुई रेखा पर। ठीक है, नेक्स्ट आती है हमारी ये कर्णवत रेखाएं, डायगोनल्स, नाटकीय या प्रबल स्पंदन, ड्रा, ड्रामेटिक और वेग्यूरस, विग्योरियस मूवमेंट, विग्योरियस मूवमेंट, उत्तेजना, एक्साइटमेंट, बेचैनी, रेस्टलेसनेस, व्याकुलता, हेजिटेशन। ठीक है, और ये ऐसी रेखाएं होती हैं जैसे मैंने उदाहरण में दी हुई हैं, जिसे देखकर आप बता सकते हैं। जो ये तिरछी रेखाएं होती हैं ये कर्णवर्त रेखाएं कहलाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाती है हमारी, नेक्स्ट आ जाती है हमारी कोणीय रेखाएं। ठीक है, एंगल, एंगल लाइन, और इनमें जो प्रभाव उत्पन्न होता है वो असुरक्षा का होता है, इनसिक्योरिटी, अस्पष्टता, कंफ्यूज, कंफ्यूजन्स, व्याकुलता, एजिटेशन और आघात, डैश, संघर्ष, स्ट्रेफ। ठीक है, ये कोणीय रेखाएं इस प्रकार की होती हैं जो कोण बना के निकलती हैं। ठीक है, इन सबसे असुरक्षा, अस्पष्टता का, इसका कोई स्पष्ट नहीं हो रही है, व्याकुलता का और आघात का और संघर्ष का ये प्रभाव उत्पन्न करती है। नेक्स्ट आती है हमारी एक पुंचीय रेखाएं, डेड लाइन। इनमें स्वच्छंदता होती है, अभिलाषा होती है, शोभा होती है, लवलीनता होती है, स्वदेश प्रेम होता है और प्रसार होता है। आपको ना क्वेश्चन इस तरह से पूछ लिया जाता है कि प्रसार कौन सी रेखा का प्रभाव है? ठीक है, तो आपको बताना पड़ेगा एक पुंजीय रेखा। ठीक है, तो स्वच्छंद, स्वच्छंदता, फ्रीडम हो गया, अभिलाषा, एम्बिशन हो गया, शोभा, गैलरी हो गया, नहीं गैलोरी हो गया, लवलीनता, डेवोशन, स्वदेश प्रेम, पेट्रोटी पेट्रोटिज्म, प्रसार, एक्सपेंशन। ठीक है, इस तरह से हमारी जो एक पुंजीय रेखाएँ होती हैं, इन्हें ये भी कहा जाता है कि एक बिंदु से उठने वाली कई रेखाएँ क्या कहलाती हैं। एक बिंदु से उठने वाली रेखाएँ क्या कहलाती हैं? वो कहलाती हैं एक पुंजीय रेखाएँ। ठीक है, नेक्स्ट है हमारी चक्राकार रेखाएँ जो जो उत्पन्न करती हैं उत्तेजना, एक्साइटमेंट, शक्ति, पावर, गति, मोशन। और ये इस तरह से हो गई हमारी चक्राकार रेखा, गोला गोला गोला। ठीक है, इस तरह से ये ज़्यादा जब बड़ा हो जाता है तो हम इनमें घूम भी जाते हैं, हम्म, चक्कर आने लगते हैं इन्हें देखते हुए। तो ये ऐसी रेखाएँ हैं जिन्हें उत्तेजना, शक्ति और गति जो जिन्हें देखने से ये भाव उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट है सेवन प्रवाही रेखाएँ जिन्हें रिथम्स कहते हैं। इनमें भी जैसे गति ऊपर की चक्राकार रेखाओं में है, इसी तरह से गति इसमें है, मूवमेंट्स। लावण्यता है, ग्रेस, माधुर्यम, चाल। ठीक है, आराम से बहुत ही नॉर्मल कोमल सी चीज़ें, कुछ ऐसा प्रतीत होता है प्रवाही रेखाओं में। ठीक है, कोमलता, कलात्मकता इन्हीं रेखाओं से आती है। इस प्रकार से हमारी ये सात प्रकार की रेखाएँ हमने पढ़ी हैं, जिसमें आपकी सबसे पहले आती है सीधी लंबवत रेखा, दूसरी आपकी सीधी पड़ी रेखा और सीधी पड़ी रेखा हो गई है। फिर उसके बाद आती है आपकी कर्णवत रेखाएँ नंबर तीन पर, फिर आती है आपकी कोणीय रेखाएँ, एक पुंजीय रेखाएँ और नंबर छः पर चक्राकार रेखाएँ और नंबर सात पर प्रवाही रेखाएँ। ये आपका मेन तत्व है रेखा, और जो रेखाएँ किस किस प्रकार की होती हैं वो रेखाएँ मैंने आपको बता दी हैं। ओके, अब लेते हैं हम इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस।
तो गाइस ये बताना मुझे कैसी लगी वीडियो और ये आपको कितना बेनिफिट देने वाली है एग्ज़ाम में। और ये जो चीज़ है मैंने आपको जो वीडियो में बताई है, ये जल्दी सी आपको यूट्यूब या आपको गूगल पर नहीं मिलेगी, ठीक है। जो मैंने बताया है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा पढ़ने के लिए, अपने नोट्स बनाने के लिए, आपके बेहद काम आने वाली चीज़ है। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। आगे मैं इसी तरह से आपके लिए नई नई वीडियो लेकर आऊँगी आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड। और इससे जैसे कि हमने रेखाएं पढ़ी हैं आज, कला के चित्र जो मूल तत्व होते हैं उनमें रेखा को पढ़ा है और उसके उसके अंदर जितनी प्रकार की रेखाएं आती हैं उन सबको पढ़ा है। तो उससे संबंधित मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चन लेके आऊँगी जिन्हें हम बैठ के सॉल्व करेंगे। और फिलहाल के लिए अभी के लिए आपके लिए एक क्वेश्चन है जो मैंने पिछली वीडियो में पढ़ाया था, उसमें से एक क्वेश्चन है और कमेंट बॉक्स में आप उसका आंसर लिख के देंगे, जल्दी से जल्दी करेंगे। ओके, क्वेश्चन है, कला शब्द किस भाषा का शब्द है? कला शब्द किस भाषा का शब्द है? तो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजिए आपका आंसर, मुझे इंतजार रहेगा। Thank you और सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार।